आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप फेसबुक के notification kaise on kare सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो उसके लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले फेसबुक को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर फेसबुक को ओपन करने के बाद आपको राइट साइड में कॉर्नर में तीन लाइन शो हो जाएंगी। आपको यहाँ पर इन तीन लाइन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आएगा, तो आप यहाँ पर नीचे आइए और नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी। तो आप सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा अलग से सेटिंग्स का, तो यहाँ पर आप सेटिंग्स पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और आप आ जाएंगे फेसबुक की सेटिंग्स में। आप यहाँ पर अब नीचे आइए, तो यहाँ पर आप थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन में नोटिफिकेशन सेटिंग्स का, तो आप नोटिफिकेशन सेटिंग्स पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और आप इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको फेसबुक के notification मैनुअली ऑन करने हैं, तो सबसे पहले आप कमेंट पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको इस तरह से इन सबको ऑन करना है। फिर से बैक आइए, टैग्स पर क्लिक करिए और इस तरह से इन्हें ऑन कर दीजिए। तो आपको इसी तरह से एक एक करके सबको ऑन करना है। तो इस तरह से आप ऑन करेंगे, फिर बैक आइए और इस तरह से ऑन कर लीजिए आप सारे नोटिफिकेशन। उसके बाद हो सकता है आपने सेटिंग्स में से ऑफ़ किए हों, तो आप फेसबुक से बाहर आ जाइए। उसके बाद अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए और सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको जाना है अपने फ़ोन की status bar and notification settings में। तो स्टेटस बार एंड नोटिफिकेशन पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको क्लिक करना है मैनेज नोटिफिकेशन पर। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज आएगा, तो आपको यहाँ पर नीचे आकर फेसबुक को सर्च करना है। आप नीचे आएंगे तो आपको मिल जाएगा इस तरह से फेसबुक। फेसबुक पर आप क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा अलाउ नोटिफिकेशन का, तो यहाँ से आप इसे अलाउ करिए और ऑन कर दीजिए। यहाँ पर आपके फेसबुक के notification ऑन हो जाएंगे। अगर आपका इनमें से कोई ऑफ रहता है तो आप इन्हें भी चालू कर दीजिए कुछ इस तरह से। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।